नमस्कार मेरे बच्चों कैसे हैं आप सारे लोग आपका स्वागत है मा यूटूब चैनल इस्टडी वि नीरसर में दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि मिल्क सुपरवाईजर जो है यूपी ट्रपलेसी से 2016 की वेकंसी है और रिजल्ट आ चुका है डाकूमेंट की डेट जो है बिल्कुल आने वाली है आपका सबसे पहले डाकूमेंट वेरिफिकेशन होगा फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा एक चीज़ पता दूं कि 2016 में जिन्होंने मिल्क सुपरवाईजर का फॉर्म डाला था उनके लिए जो है सेलेक्शन लेने का बहुत अच् कि द्यानकना बहुत ही इंपोर्टेंट है जो है मिल्क सुपरवाईजर का इंटरव्यू इंटरव्यू से आपका सेलेक्शन स्योर हो सकता है आप लोग अगर अच्छा कंटेंट और अच्छे कोशन यूटूब से प्राप्त करेंगे यूटूब से पढ़ेंगे तो वहां स से आपका सेलेक्शन सुनिशित होगा अब आपके ऊपर है कि आप कैसे चैनलों का सेलेक्शन करते हैं जिससे आपका सेलेक्शन हो इंटरव्यू में अच्छे कोशन आपको मिलेंगे बहुत सारे बच्चों ने फून किया सार मिल्क सुपरवाईजर के इंटरव्यू की क्ला क्लासस गन्ना प्रवेच्छक और बहुत सारी जो एगरी कल्चर की विकेंसियां होती हैं उनमें जो है इंटर्व्यू की क्लासस हमने चालू की है आज भी जो है हम इंटर्व्यू की क्लासस लेके आए हैं आप लोगों को मिल्क सुपरवाइजर देखिए सबसे पहले मैं आप आज पहले दूसरे तीसरे स्थान पर काउन सा कितना दुग्द का उत्पादन करता है दुग्द से समंदित योजना हैं कौन कौन सी हैं कहां कहां पर लागू की गई हैं जैसे अफ्रेशन फ्लर्ड है तो ये तीन चंड़ों मियुविती प्रतम दितितिती इनकी क्या-क्या टार्गेट रखा गया था तो बहुत सारे ऐसे प्रेशन आपको यहां से मिलेंगे जो आपकी इंटर्व्यू की क्लास में बहुत इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो आप बने रहिएगा आज से इंटर्व्यू क्लास चालू हैं सभी प्रेशन आपको यहां से मिलेंगे को बता दूं जो है यहां से आपको एक भी प्रेश्ण जो है बाहर से नहीं आने वाला है आप लोग बस लगे रहिएगा जिससे आप लोग का सेलेक्शन जो है हो जाए चलिए हम स्टार्ट करेंगे मेरे बच्चों जो पहला जो है टॉपिक होगा वो मेरा होगा दुगद के अब दूद का हिमांग फ्रीजिंग पोइंट क्या होता है दूद का हिमांग क्या freezing point क्या होता है यहां से प्रेशन जरूर examiner पूछता है तो जिस तापमान पर जो है दूद जम जाता है उसे हम freezing point बोलते हैं दूद का हिमांग बोलते हैं हिमांग द्वारा दूद में पानी की मिलावट को पहचाना जाता है मतलब दूद में पानी की मिलावट कितनी है ये हिमांग के द्वारा हम लोग पहचानते हैं तो आप ध्यान से सुनिएगा यहां से कोशन एक्जामनर बहुत सारे पूछेगा और बारी-बारी से पूछेगा देखिए अब मिल सुपरवाइजर का इंटरव्यू है तो मिलक के सारे प्रिसन आपको जरूर याद करके जाना पड़ेगा तो वही चीजे आपको यहां पर बताऊंगा तो जिस तापकरम पर दूद जम जाता है उससे हम फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं जैसा कि हमने अभी बताया है हिमांग ग्यात करने के यंद्र को क्या कहते हैं यहां से कोष्न देख लिए आयागा तो हार्ट वेट क्राइस्वोप कहते हैं यह जो हिमांग याद किया जाता है अच्छा दूद का हिमांक कितना होता है 0.54 डिग्री सेल्सियस से दूद का हिमांक होता है औस्तन 0.521 डिग्री सेल्सियस से 0.572 डिग्री सेल्सियस तक औस्तन मान के हम दोग चलेगे पानी का हिमांक, अब दूद का हिमांक कितना, पानी का हिमांक आपको पता है, 0 degree Celsius होता है, ठीक है, कितना 0 degree Celsius होता है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, देख लीजिए, पानी का उबलांक, उबलांक मतलब कोथरांक होता है, पानी का उबलांक क्या होता है, मतलब कोथरांक क्या हो बोलते हैं अब दूद का मेरे बच्चों दूद का कोतनांग कितना होता है देख लीजिए मैं इसको जो है ब्रैकेट में कर दिया हूं और सफेद भैस का बिल्कुल सफेद होता है ये आपको पता होना चाहिए भैस के दूद में कैरोटिन विटामिन A में परिवर्तित हो जाता है इसी कारण भैस का दूद जो है सफेद हो जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं देख लीजिए अच्छा दूद का सफेद रंग दू तथा कैलसियम फासपेड द्वारा प्रकास प्रावर्तन के कार जो है दूद का सफेद रंग होता है अब दूद का पियच क्या होता है मैं आपको बता दूद पियच से भी कोश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाएंगे तो ताजे दूद का पियच 6.5 से 6.7 होता है जो ता थनैला रोग जानते हैं पसु में बीमारी हो जाती है थनुद से सम्मंदित बीमारी है जिस पसु को थनैला रोग होता है उसका पियच मान ज्यादा हो जाता है 6.7 से 7.5 हो जाता है पियच मान अच्छा खीस खीस अमली होती है इसका पियच मान 5.7 से 6.4 होता है 5.4 से 6.4 हो होता है आपतित कोड का मान बटे प्रावर्तित कोड का मान इस प्रकार हम अपवर्तरांग निकालेंगे घी में मिलावट का पता लगाने के लिए हम इसी गुड का प्रियोग करते हैं अच्छा दूर का पवर्तरांग क्या होता है 1.344 से 1.348 तक 20 जिगरी सेल्सेस पर और पा टेलिग्राम चैनल है आपसको जोइन करिए बहुत सारे प्रेसी जो है मैं आपको इंप्डूम। इंटर्व्यू की पर प्रफेश से बहुत इंप्डूम करिए और चैनल को जरूरुर सब्सक्राइब करिए क्योंकि यहीँ से आपका सलेक्सान और अवाला है चलिए आगे बढ़ते हैं देख लिए दूद का गाढ़ापन आपको पता है दूद का गाढ़ापन विसकोसिटी से बोलते हैं किसी पदार्त के बहाओ में प्रतिरोध उत्पन करने की छमता को उस पदार्त का गाढ़ापन हम कहते हैं ठीक अब कोशन देखिए क्या होगा जाहे होती हैं गाढ़े पन की मेरे बच्चों इकाई होगी । क्या होगी पायस और यंत्र से हम गाढ़े पन का पता लगाएंगे डूद का वह होता है विसकोसी मीटर क्या होता है विसकोसी मीटर दूध का गाढ़ा पन कितना होना चाहिए 1.5-0 clamps से होना چाहिए अच्छा दूद का प्रिष्टतनाओं देख लूँ ये भी important है कभी कभी आपको पूँच लिएगा दूद का प्रिष्टतनाओं कितना होता है और पानी का प्रिष्टतनाओं दूद के प्रिष्टतनाओं से अधिक होता है कि कम होता है दूद का प्रिष्टतनाओं पानी के कम होगा क्यादिक होगा तो कही तरीके से कोशन आपको यहाँ पर तो है मिल्क सुपरवाइजर में पूछे जाएंगे ठीक है तो सर्पेस टेंशन प्रेस्ट तनाव वह बल है जो एक 61 चेतपल के बेदने के लिए अवस्यक होता है अब प्रेस्ट तनाव का इकाई है डायन प्रेस्ट तनाव का सूत्र होता है दूद का गनत वते पानी का गनत का सूथ होता है मेरे बच्चों दूद का घनत पर पानी का घनत अच्छा इसके बार जो मैं आपको बताऊंगा ठीक है आप इसको इसके सार ले लीजेगा ठीक है देखिए मैं एक चीज और आपको बता दूँ यहां से प्रिस्ण और आ सकते हैं कुछ पूछ एक जो प्रिस्ण जो है मैं आपको लिखा रहा हूं भैस के दूद का आपेच्छित घनत ओ अब नीचे गाय के दूद का आपेच्छित घनत ओ यह भी पूछा जा सकता है गाय के दूद का आपेच्छित घनतों कितना होता है ठीक है तो घनतों जब पूछा जाए तो 1.032 और 1.030 ये जो है गाय और दूद का आपेच्छित घनतों होता है तो ये कुछ दूद से important देखिए दूद तौपिक बहुत बड़ा है मिलक सुपरवाइजर इंटर्व्यू के लिए ये दूद टौपिक बहुत बड़ा है इसको हम क्या करेंगे ऐसा पढ़ेंगे कि यहां से examiner कोई प्रेशन पूछे तो बिलकुल आपके दिमाग में होना च चाहिए जितना भी इंटर्व्यू हो वो सारे में सारे प्रेशन आपके सही होना चाहिए तो आगे जब हम बात करेंगे इसके आगे नेक्स्ट बात करेंगे बहुत इंपोर्टेंट जो है इंटर्व्यू के लिए classes बराबर चलेंगी आप बिल्कुल जोइन करें चैनल को ज